नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। भारत की एक इंच भी जमीन दुनिया की कोई ताकत छीन नहीं सकती, राजनाथ सिंह। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने एलएसी का दौरा किया और उन्होंने जायजा लेने के बाद सेना को संबोधित करते हुए कहा कि भारत की एक इंच जमीन भी दुनिया की कोई ताकत छीन नहीं सकती है, उस पर कोई कब्जा नहीं कर सकता। साथ ही उन्होंने कहा कि भारतीय सेना के ऊपर हमें नाज है, मैं जवानों के बीच आकर गौरवान्वित महसूस कर रहा हूं। हमारे जवानों ने शहादत दी है, उसका गम 130 करोड़ भारतवासियों को भी है। वज्रपात से बचाव के लिए दामिनी ऐप। वज्रपात झारखंड के पठारीय प्रदेश में एक प्राकृतिक आपदा है। ठनका के कहर से बचने के लिए पृथ्वी विज्ञान विभाग की पहल पर दामिनी मोबाइल ऐप विकसित किया गया है। आपको बता दें कि इस मोबाइल ऐप के द्वारा ठनका के पूर्वानुमान का पता चलता है। कृषि विज्ञान केंद्र के प्रभारी ने बताया कि जिले में इस ऐप के प्रचार तथा प्रसार का जिम्मा उठाया गया है। इससे आसमानी बिजली से अधिक से अधिक लोग बच सकते हैं। जैक बोर्ड बारहवीं का रिजल्ट साइंस में उनसठ प्रतिशत, कॉमर्स में बयासी दशमलव पाँच तीन, वहीं आर्ट्स में बयासी दशमलव सात सात प्रतिशत बच्चे पास। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने शुक्रवार 17 जुलाई को झारखंड इंटरमीडिएट का वर्ष 2020 का रिजल्ट जारी कर दिया है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने जैक मुख्यालय स्थित सभागार में पाँच बजे साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स का रिजल्ट एक साथ जारी किया। इस वर्ष साइंस में अंठावन दशमलव नौ नौ फीसदी, जबकि आर्ट्स में बयासी दशमलव सात सात फीसदी, वहीं कॉमर्स में बयासी दशमलव पाँच तीन फीसदी बच्चे पास हुए हैं। झारखंड में तीन सौ बारह नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से साठ, चतरा संतावन, लातेहार बयालीस, गढ़वा तेईस, पश्चिमी सिंहभूम तेईस, साहिबगंज बाईस, पूर्वी सिंहभूम सत्रह, बोकारो पंद्रह, गिरिडीह दस, धनबाद छः, रामगढ़ पाँच, लोहरदगा चार, खूंटी चार, गुमला चार, सिमडेगा चार, सरायकेला चार, dumka चार, पाकुड़ चार, हजारीबाग दो, देवघर एक, जामताड़ा एक, कोडरमा से एक हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या पाँच हज़ार एक सौ सत्रह है, जबकि दो हज़ार पाँच सौ सतहत्तर लोग स्वस्थ हुए और सैंतालीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या दस लाख चालीस हज़ार चार सौ संतावन है, जबकि छः लाख चौवन हज़ार अठहत्तर लोग स्वस्थ हुए और छब्बीस हज़ार दो सौ पचासी की मृत्यु हो गई। शुक्रवार को पाँच की मृत्यु हो गई, जो पूर्वी सिंहभूम, गोड्डा, हजारीबाग, रांची और रामगढ़ के एक एक हैं। एक्टिव केस रांची चार सौ तैंतालीस, पूर्वी सिंहभूम चार सौ इक्कीस, हजारीबाग एक सौ तिरासी, धनबाद एक सौ संतावन, गढ़वा एक सौ चालीस, चतरा एक सौ चौंतीस, कोडरमा एक सौ तीस, लातेहार एक सौ सत्रह, रामगढ़ अंठानवे, गिरिडीह अट्ठासी, पाकुड़ इक्यासी, लोहरदगा पचहत्तर, खूंटी दस, जामताड़ा बारह, dumka सोलह, palamu बीस, गोड्डा चौबीस, सिमडेगा छब्बीस, देवघर तैंतीस हैं। अप्रशिक्षित पारा शिक्षकों को मौका मिले। राज्य के पैंतीस सौ अप्रशिक्षित पारा शिक्षकों को प्रशिक्षण के लिए एक और मौका देने की अपील शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने केंद्र से की है। आपको बता दें कि उन्होंने केंद्रीय मानव संसाधन मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक को फिर से पत्र लिखकर अप्रशिक्षित पारा शिक्षकों को प्रशिक्षण करने का अनुरोध किया है।
मुख्यमंत्री hemant Soren को ईमेल से धमकी। झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष और प्रदेश के मुख्यमंत्री hemant Soren और उनके पूरे परिवार को जान से मारने की धमकी दी गई है। मुख्यमंत्री श्री सोरेन को एक ईमेल के जरिए यह धमकी दी गई है। पुलिस प्रवक्ता सुमन गुप्ता ने शुक्रवार को यह जानकारी दी। सुमन गुप्ता ने कहा कि झारखंड के मुख्यमंत्री एवं उनके परिवार को जान से मारने की धमकी दी गई है। धमकी भरा एक ईमेल सामने आया है। इस संबंध में साइबर थाना में प्राथमिकी दर्ज करा दी गई है। पीसीआर गाड़ी खड़ा कर जवान बैठे तो होंगे सस्पेंड। राजधानी में क्राइम कंट्रोल करने के लिए रांची पुलिस ने एक नई पहल की है। लोगों की सुरक्षा में तैनात 31 पीसीआर के जवानों को आदेश दिया गया है कि पीसीआर खड़ी कर गाड़ी के अंदर नहीं बैठ सकते। किसी पीसीआर में पुलिसकर्मी बंद गाड़ी में बैठे दिखे तो पूरी टीम को सस्पेंड कर दिया जाएगा। एसएसपी का कहना है कि सभी पीसीआर में जीपीएस लगाया जाएगा। वीर शहीद सिद्धू कान्हू के वंशजों ने सीएम से की मुलाकात। मुख्यमंत्री hemant Soren से वीर शहीद सिद्धू कान्हू के वंशजों ने शुक्रवार को मुलाकात की। इस दौरान सिद्धू कान्हू के वंशजों ने रामेश्वर मुर्मू की मौत की सीबीआई जांच करने की आग्रह की। सीएम श्री सोरेन को वंशजों ने अवगत कराया कि यह सुनियोजित हत्या है। इस पर मुख्यमंत्री ने कहा कि घटना दुखद है, राज्य सरकार आपकी मांग पर विचार करेगी। गैर मजरूआ जमीन की कटेगी रसीद। सरकार ने सभी अंचलाधिकारियों को निर्देश दिया है कि गैर मजरूआ के नाम पर भूखंडों का म्यूटेशन और लगान रसीद काटने की अड़चनों को दूर करे। 2018 से कई बार दिए गए निर्देशों के बावजूद इस पर अमल नहीं हो रहा है। इस कारण घर बनाकर और वैध जमाबंदी के माध्यम से जमीन हासिल करने वालों लोगों की रसीद भी नहीं कटी जा रही। राजस्व सचिव के के सोन ने स्पष्ट किया है कि निर्णय लेने के लिए पूरा अधिकार अंचलाधिकारियों के पास है। उन्होंने कहा कि इसका प्रयोग कर लोगों को न्याय दे। हजारों की संख्या में शिकायतें विभाग में नियमित तौर पर पहुंच रही है। प्रखंडों में होगी संक्रमण की जांच। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा है कि हाल के दिनों में झारखंड में संक्रमण के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। इस पर अचरज नहीं होना चाहिए। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि जांच का दायरा भी बढ़ा है। आज हर जिले में संक्रमण की जांच हो रही है। जल्द ही प्रखंड स्तर पर भी जांच शुरू की जाएगी। सरकार व पुलिस कार्रवाई से समाज में दहशत। मरांडी। झारखंड में भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि राज्य में पिछले दिनों की घटित कुछ घटनाओं से ऐसा प्रतीत हो रहा है कि प्रदेश की पुलिस इन दिनों लोगों को भयाक्रांत कर भयादोहन के काम में लगी हुई है। मरांडी ने शुक्रवार को मुख्यमंत्री hemant Soren को लिखे पत्र में कहा है कि मिहिजाम के शराब कारोबारी के यहां 15 जुलाई को हुई कार्रवाई ऐसी ही घटना का हालिया उदाहरण है। उन्होंने कहा है कि सरकार और पुलिस के द्वारा कार्रवाई का तरीका समाज में दहशत पैदा करने का काम कर रही है।
दो सप्ताह तक स्थगित हो कोर्ट के न्यायिक कार्य, वकील। झारखंड हाई कोर्ट के वकीलों ने दो सप्ताह के लिए कोर्ट के सभी न्यायिक और गैर न्यायिक कार्यों को स्थगित रखने का आग्रह किया है। वकीलों का कहना है कि राज्य में तेजी से संक्रमण फैल रहा है, ऐसे में कोर्ट के सभी कार्यों को स्थगित किए जाएँ। बाबा मंदिर में बेलपत्र प्रदर्शनी। देवघर में विविधताओं से भरे पड़े कामना लिंग बाबा बैद्यनाथ के दरबार बाबा धाम की परंपराएँ भी निराली एवं अद्वितीय है। यहाँ की निराली परंपराओं में एक बाबा बैद्यनाथ मंदिर में लगने वाले बेल पत्र प्रदर्शनी भी है। झारखंड में सरकार गिराने के नाम पर सियासत गर्म। झारखंड में hemant Soren को अस्थिर करने के लिए भाजपा द्वारा कांग्रेस विधायकों को प्रलोभन देने का आरोप लगाए जाने के बाद सूबे का राजनीतिक तापमान बढ़ा हुआ है। उधर कांग्रेस के आरोपों को लेकर झारखंड मुक्ति मोर्चा के भी कान खड़े हो गए हैं। मोर्चा ने इन आरोपों पर भले ही ज़्यादा हाय तौबा नहीं मचाई, लेकिन पार्टी स्तर पर मोर्चाबंदी तेज कर दी है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री hemant Soren ने विश्व स्तर साथियों संग इन मुद्दों पर मंत्रण कर सतर्कता की बात कही है, ताकि भाजपा को ऐसा कुछ करने का मौका नहीं मिल पाए। झारखंड में मातृत्व मृत्यु अनुपात में कमी छिहत्तर से घटकर इकहत्तर। झारखंड में संक्रमण के बीच अच्छी खबर भी है, यहाँ की महिलाओं सेहत में सुधार हुआ है। ऐसा इसलिए कहा जा सकता है क्योंकि यहाँ मातृत्व मृत्यु अनुपात अर्थात एमएमआर में कमी आई है। आपको बता दें कि यह अनुपात राज्य में छिहत्तर से घटकर इकहत्तर हो गया है। इसी माह जारी सैंपल रजिस्ट्रेशन सर्वे आंकड़ों के अनुसार झारखंड में प्रसव के दौरान मातृत्व मृत्यु अनुपात इकहत्तर दर्ज किया गया। केंद्र सरकार की योजनाओं के लाभ से किसान आत्मनिर्भर। केंद्र सरकार की कृषि उन्मुख योजनाओं का लाभ बड़े पैमाने पर देश के किसानों को मिल रहा है। झारखंड में रांची जिला के ओरमांझी प्रखंड के नागेश्वर महतो कृषि कार्य से जुड़कर खुद आत्मनिर्भर बने हैं और दूसरों को भी रोजगार का मौका दे रहे हैं। नक्सल अभियान में लगे पुलिस को 45 लाख का बीमा, घायल होने पर 15 लाख। हेमंत सरकार सूबे के पुलिस कर्मियों व नक्सल प्रभावित इलाकों में अभियान चलाने वाले सुरक्षा बल के जवानों के लिए एक बड़ी खुशखबरी लेकर आई है। आपको बता दें कि सरकार ने लंबे समय से चले आ रहे इन जवानों के बीमा की मांग मान ली है। अब नक्सल अभियान में शामिल सभी प्रकार के सुरक्षा बल के अधिकारियों और जवानों को 45 लाख रुपए का बीमा मिलेगा। आपको बता दें कि यह बीमा 2020-21 के लिए मान्य है। इसका लाभ झारखंड पुलिस समेत केंद्रीय बल, एसटीएफ, गृह रक्षा वाहिनी और एसपीओ को भी मिलेगा। palamu में 31 जुलाई तक शौचालय निर्माण पूर्ण कराएँ। उप विकास आयुक्त बिंदु माधव प्रसाद सिंह ने शुक्रवार को जिले के सभी प्रखंडों के बीडीओ एवं प्रखंड समन्वयकों के साथ बैठक कर मनरेगा सहित कई योजनाओं की समीक्षा की। इस दौरान लक्ष्य के अनुरूप कार्यों में तेजी लाकर शीघ्र पूर्ण करने का निर्देश दिया। उप विकास आयुक्त ने जिला के सभी प्रखंडों में बन रहे शौचालय कार्य की समीक्षा करते हुए दो दिनों के भीतर सभी लाभुकों से कार्य प्रारंभ कराना सुनिश्चित कराने का निर्देश दिया है।
सरकारी स्कूलों में शारीरिक शिक्षा अनिवार्य। झारखंड राज्य के सरकारी स्कूलों में शारीरिक शिक्षा की पढ़ाई अनिवार्य होगी। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा में भी शारीरिक शिक्षा का अलग से पेपर होगा। सीबीएसई की तर्ज पर झारखंड एकेडमिक काउंसिल भी फिजिकल एजुकेशन से संबंधित सवाल पूछेगी। आपको बता दें कि स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग प्राथमिक से लेकर प्लस टू स्तर तक फिजिकल एजुकेशन को अनिवार्य करने की तैयारी कर रहा है। झारखंड में लॉकडाउन जरूरी, रविंद्रनाथ महतो। झारखंड विधानसभा के अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो शुक्रवार को धनबाद पहुंचे। यहां उन्होंने कहा कि संक्रमण को देखते हुए राज्य में भी लॉकडाउन जरूरी हो गया है। गौरतलब है कि पड़ोसी राज्य बिहार में संक्रमण के बढ़ते प्रसार को देखते हुए वहां पूर्ण लॉकडाउन लगा दिया गया है। अनलॉक के समय हर रोज हजारों की संख्या में राज्य के लोगों का बिहार आना जाना हुआ है। वहीं पड़ोसी राज्य पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में भी संक्रमण की स्थिति चिंताजनक है। इसे देखते हुए झारखंड में भी फिर से लॉकडाउन की मांग उठ रही है। रामगढ़ में ढीले पड़े प्रशासन के तेवर। जिला प्रशासन की ओर से अपने स्तर से लॉकडाउन जैसी स्थिति बनाने पर राज्य सरकार ने नाराजगी जाहिर की थी, जिसके बाद जिला प्रशासन के तेवर ढीले पड़ गए हैं। शुक्रवार को जिले के उन सभी स्थानों पर दुकानों को खोलने की अनुमति दी गई है जहां प्रतिबंध लगाया गया था। शुक्रवार को एसडीओ कीर्ति श्री ने बताया कि रामगढ़ शहर के चट्टी बाजार में 16 जुलाई तक प्रतिबंध लगाया गया था। यह प्रतिबंध इस वजह से लगाया गया था क्योंकि जिला में संक्रमण काफ़ी तेजी से बढ़ रहा है, लेकिन डीसी संदीप सिंह के निर्देश पर इस प्रतिबंध की अवधि आगे नहीं बढ़ेगी। भाजपा सरकार के किए कार्य का क्रेडिट ले रही हेमंत सरकार बीजेपी। भाजपा के झारखंड प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने कहा है कि राज्य सरकार अपना कुछ नहीं कर पा रही है, इसलिए पुरानी सरकार के कार्य के लिए खुद की पीठ जरूर थपथपा रही है। प्रतुल ने शुक्रवार को कहा कि गैर मजरूआ जमीन के रसीद काटने का निर्णय पूर्व की रघुवर दास के नेतृत्व वाली भाजपा सरकार के समय लिया गया था। जेपीएससी में एटीपी के पदों पर सतहत्तर भर्तियां। झारखंड लोक सेवा आयोग ने असिस्टेंट टाउन प्लानर के पदों पर सतहत्तर वैकेंसी निकाली है। इन पदों के लिए 10 अगस्त तक ऑनलाइन मोड से रजिस्ट्रेशन कराया जा सकता है। आवेदन फीस जमा करने की तिथि 11 अगस्त है। जल्द ही परीक्षा तिथि घोषित कर दी जाएगी। आपको बता दें कि चयन प्रक्रिया यदि 500 से कम आवेदन मिले तो दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन में मार्क्स के आधार पर चयन किया जाएगा। वहीं आयु सीमा 21 से 35 वर्ष तक है। इच्छुक उम्मीदवार J P S C dot G O V dot in पर जाकर अपना लॉगिन आवेदन कर सकते हैं। मुख्यमंत्री का फैसला, झारखंड आने वालों को 14 दिन रहना होगा क्वारंटीन। झारखंड सरकार ने वायरस के बढ़ते संक्रमण के मद्देनजर नई गाइडलाइन जारी की है। शुक्रवार को जारी गाइडलाइन में कहा गया है कि किसी भी राज्य से झारखंड में प्रवेश करने वाले लोगों को 14 दिन के लिए अनिवार्य क्वारंटीन में रहना होगा।
गाइडलाइन में कहा गया है कि हवाई जहाज़, रेल या सड़क मार्ग से अन्य राज्यों से झारखंड में प्रवेश करने या प्रदेश से बाहर जाने पर उन तमाम शर्तों का पालन करना होगा जो स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी किए गए हैं। आपको बता दें कि झारखंड सरकार ने कहा है कि राज्य में यदि आप आते हैं या राज्य से बाहर जाते हैं तो आपको झारखंड सरकार की वेबसाइट www.jharkhandtravel.nic.in पर इसके लिए खुद को पंजीकरण करना होगा। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.